तो चलिए आज बना लेते हैं वेज वालों का नॉन वेज। ये खाने में बहुत ही यम्मी लगता है, बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद रहता है, क्योंकि मैं बनाने वाली हूँ गाँव वाला स्टाइल में। तो ये जो गाँव वाला स्टाइल रहता है बनाने का, क्योंकि ये शुद्ध मसाले, साबुत मसाले पीस के बनाते हैं तो इनका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा आता है। तो स्वागत है आपका मेरे Spicy Food Corner पर। तो चलिए आज बना लेते हैं कटहल की सब्ज़ी, एकदम विलेज वाला स्टाइल में। तो मैंने लिया है बाज़ार से, कटवा के लिया था कटहल। इसमें पीसेस कुछ बड़े बड़े हैं तो मैंने यहाँ पे कट कर लिया है कुछ इस तरीके से। मैंने यहाँ पे हल्दी और नमक भी मिला लिया है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने अच्छे से हल्दी और नमक मिक्स कर लिया कटहल में। अब गैस ऑन करके रख देंगे एक पैन या कढ़ाई। अब इसमें डालेंगे सरसों का तेल। मैंने इस कटहल में सरसों का तेल ही यूज किया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने कटहल को डाल दिया है। अब इसको उलटते पलटते दोनों तरफ से सेक लेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। तो जो बॉईल किया हुआ कटहल रहता है और उसका सब्जी बनाते हैं, उसका फ्लेवर कुछ अलग रहता है, और जो है फ्राई किया हुआ बनाते हैं इसका फ्लेवर कुछ अलग रहता है। तो ये जो फ्राई किया वाला है ना, तो ये गांव में बनाते हैं ऐसे टाइप। तो कटहल हमारा फ्राई हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में कुछ इस तरीके से। अब हम मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मैंने लिया है एक बड़ा सा प्याज, अदरक का टुकड़ा और आठ से दस लहसुन की कलियां। अब एक चॉपर में डाल के इसको चॉप कर लेंगे अच्छे से, एकदम बारीक चॉप कर लेना है। आप चाहे तो पेस्ट भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे एक ग्राइंडर जार लेंगे। अब यहाँ पे मैंने लिया है शुद्ध मसाले जो गांव में यूज करते हैं, इन्हीं से स्वादिष्ट सब्जी बनती है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच के तकरीबन मैंने काली मिर्च लिया है और एक बड़ा इलायची लिया है, हल्दी पाउडर, और यहाँ पे तीखी वाली मिर्च लिया है मैंने। और ये बड़ी वाली मिर्ची है जो इसमें सिर्फ कलर आता है, ये तीखापन नहीं रहता है इसमें। तो इसमें मसाले में और सब्जी में अच्छा कलर आएगा। मसाले को बारीक पेस्ट बना लेना है अच्छे से। अब एक बर्तन गरम करने के लिए रख देना है, इसमें डाल देना है सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद हम डाल देंगे इसमें तेज पत्ता, हम इसको अछरीला बोलते हैं, और यहाँ पे डाल देंगे जीरा। अब यहाँ पे जीरा चटकने के बाद हम डाल देंगे प्याज चॉप किया हुआ जो था, अदरक और लहसुन भी। इसको अच्छे से भूनने के बाद डाल देंगे यहाँ पे जो हमने मसाला ग्राइंड किया था, इसको डाल देंगे। और इसको जब तक कि पकाना है जब तक कि तेल छोड़ ना दे, तेल और मसाला अलग ना हो जाए।
तो यहाँ पे तेल अच्छे से साइड हो गया है, अलग हो गया है मसाले से। अब कटहल को चेक कर लेंगे, कटहल अच्छे से पक गया है। अब हम कटहल को ऐड कर देंगे मसाले में, इसको भी अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पानी। आप ज़्यादा gravy बनाना है, आप अपने हिसाब से ऐड करिए, मैं थोड़ा सा gravy वाला बना रही हूँ। और यहाँ पे ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक। नमक थोड़ा हिसाब से डालें क्योंकि मैंने पहले भी नमक डाला था। और यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर दें Garam masala पाउडर। आप स्किप भी कर सकते हैं Garam masala पाउडर, क्योंकि क्योंकि हमने साबुत मसाले लिए हैं, उनमें इस Garam masala की ज़रूरत नहीं रहती है, उससे ही बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे, पका लेंगे ढक्कन कवर कवर करके। 10 मिनट होने के बाद हम ढक्कन को साइड करेंगे, देखेंगे सब्जी में बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब एक बार चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे जो सब्जी है, पीस है, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट पक गए हैं। अब यहाँ पे ऐड कर देंगे हम हरा हरा धनिया, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये सब्जी में बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अगर आप मेरे तरीके से सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप इसके सामने नॉनवेज खाना भी भूल जाएंगे। तो ये सब्जी को गर्मा गर्म सर्व करिएगा, चावल, रोटी, पराठे, पूरी किसी के साथ भी। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है, विलेज वाला स्वाद, शुद्ध मसालों से बनी हुई, तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.